अगर आपको किसी आईपीएल टीम के मैनेजमेंट टीम में शामिल किया जाए तो आप किस किस प्लेयर को ऑक्शन में टारगेट करते? आईपीएल ऑक्शन स्क्रीन्स पर देखने में काफी सिंपल लगता है, लेकिन इसमें काफी प्रेशर इन्वॉल्व रहता है। इस साल का ऑक्शन बेहद इंटरेस्टिंग था। कई प्लेयर्स बड़े बड़े रकम पर बिके, लेकिन इस वीडियो में हम सबसे बेस्ट और क्लेवर डील्स पर फोकस करेंगे। Shakib Al Hasan to Kolkata Knight Riders, 3.2 crore rupees. Shakib Al Hasan Kolkata Knight Riders में वापस लौटेंगे इस साल। 2012 और 2014 के आईपीएल विनिंग टीम्स में शाकिब कोलकाता के इंपॉर्टेंट सदस्य थे। Punjab kings ने भी शाकिब में इंटरेस्ट दिखाया था, लेकिन केकेआर का बिड सबसे ज्यादा था। बांग्लादेश के ऑलराउंडर ने रिसेंटली ही cricket में एक साल के बैन के बाद कमबैक किया। रिटर्न के बाद शाकिब जबरदस्त फॉर्म में है। He has played 63 IPL matches till date, scoring 746 runs at a strike rate of 126.66 and taking 59 wickets at an economy of 7.46. Mohammad Azharuddin to Royal Challengers Bangalore, 20 lakh rupees. IPL auction के कुछ ही दिन पहले केरला के मोहम्मद अजरुद्दीन ने एक इंटरव्यू में रिवील किया था कि विराट कोहली के साथ RCB में खेलना उनके लिए एक सपने के जैसा होगा। अजरुद्दीन का वो सपना पूरा होने वाला है। इस साल के सईद मुश्ताक अली ट्रॉफी में अजरुद्दीन मुंबई में अपने इनिंग्स के बाद सबकी नजर में आए। उन्होंने केवल 37 गेंदों में अपनी सेंचुरी कंप्लीट की and went on to make 137 runs off just 54 balls. इस साल उनका एवरेज 53 के ऊपर था और स्ट्राइक रेट 194 के ऊपर था। Moeen Ali to Chennai Super Kings, 7 crore rupees. Moeen Ali को टीम में लाने के लिए chennai super kings ने 7 करोड़ रुपए की रकम पे की है। हरभजन सिंह के रिलीज के बाद चेन्नई को एक ऑफ स्पिनर की जरूरत थी। बॉलिंग के साथ साथ Moeen Ali hard hitting batsman भी हैं जो किसी भी बॉल को बाउंड्री के पार भेज सकते हैं। His prowess was on full display in the second test against India at Chepauk. Chennai में ही इंग्लैंड के ऑलराउंडर ने 18 गेंदों में 239 के स्ट्राइक रेट से 43 रन्स बनाए। T20 cricket में मोइन अली ने 3500 से ज्यादा रन बनाए हैं और उनका स्ट्राइक रेट 140 के ऊपर है। गेंद के साथ उन्होंने 110 विकेट्स भी लिए हैं। Dawid Malan to Punjab Kings, 1.5 crore rupees. Punjab Kings ने 1.5 करोड़ की रकम देकर दुनिया के नंबर 1 T20 batsman को इस साल के ऑक्शन में खरीदा। इंग्लैंड के दाविद मलन आईसीसी के T20 batsman rankings में नंबर 1 पोजीशन पर हैं, लेकिन इसके बावजूद ऑक्शन में ज्यादा टीम्स ने उनमें दिलचस्पी नहीं दिखाई। T20 cricket में दाविद मलन अपने करियर के बेस्ट फॉर्म में हैं। The past year saw Malan amass 397 runs in test matches at 49.63 with 4 50s, keeping a strike rate of 142.29. Big Bash League में वो इस साल कुछ खास इंप्रेस नहीं कर सके। Malan would love to make his mark in the best T20 franchise cricket competition in the world. Steve Smith.
Steve Smith दुनिया के बेस्ट बैट्समैनों में से एक हैं। उन्होंने Rajasthan royals के फ्रेंचाइजी को कई साल तक लीड किया था। 2.2 करोड़ की रकम देकर इस साल दिल्ली कैपिटल्स ने स्टीव स्मिथ को खरीदा। एक बेहतरीन बैट्समैन मिलने के साथ साथ दिल्ली ने एक शानदार लीडर को भी स्क्वाड में इंक्लूड किया है जो श्रेयस अय्यर को बढ़िया तरीके से गाइड कर सकते हैं। आईपीएल में स्टीव स्मिथ ने 2300 से ज्यादा रन बनाए हैं। He has an average of 35.34 and a strike rate close to 130. Steve Smith ने 2016 में आईपीएल सेंचुरी भी बनाया था।